हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब। आज मैं आपके साथ इस beautiful design की वीडियो लेके आई हूँ। ये design, ये पैटर्न देखिए कितना सुंदर, कितना प्यारा, और बनाने में भी ये बिल्कुल आसान design है। बहुत ही आसानी से आप इसे बना लोगे। सिर्फ एक बार आपने समझना है, समझने में भी ये बहुत आसान है। इसके लिए जो हमें फंदे चाहिए वो दस के मल्टीपल से, दस फंदे, दस फंदे, दस फंदे ऐसे करते हुए जाना है। लास्ट में आपके तीन फंदे एक्स्ट्रा होंगे ना, तीन, तो ये design अच्छे से आपका सेट हो जाएगा। बहुत ही आसान, बहुत ही प्यारा design है। इस design को आप ladies के cardigan में, jacket में, gents के sweater में या बच्चों के किसी भी प्रोजेक्ट में डाल सकते हैं। ये सीधी तरफ से ऐसे और उल्टी तरफ से इसकी जितनी भी सिलाइयाँ डलेंगी वो सिंपल उल्टी उल्टी डलेंगी, उल्टी तरफ से ये design नहीं बनता है। बस सीधी सीधी तरफ से देखिए इस तरह से design बनकर आता है। तो चलिए जल्दी से शुरू करते हैं इसे बनाना। इसे बनाने के लिए यहाँ पर सिलाई में मैंने फंदे ले लिए हैं, फंदे लिए हैं यहाँ पर मैंने ट्वेंटी थ्री, ट्वेंटी थ्री फंदे लेने के बाद जो इस design की फर्स्ट रो सीधी तरफ से बनेगी, तो देखिए पहले फंदे को तो हमने उतार देना है, ठीक है। पहले फंदे को उतारिए, धागा अपनी तरफ करते हुए ये बाकी की पूरी रो हम उल्टी उल्टी बना लेंगे। ये पूरी रो, फर्स्ट रो design की पूरी उल्टी उल्टी बनेगी। अब सेकंड रो में देखिए क्या करेंगे, इस फर्स्ट फंदे को उतारते हुए ये पूरी रो उल्टी बना लेंगे। उल्टी तरफ से हमारी जितनी भी सिलाइयाँ बनेंगी ना, सेम ऐसे ही सारी उल्टी उल्टी बनेंगी। उल्टी तरफ से कोई design नहीं आएगा। ये पूरी रो हमने ऐसे ही बनानी है। अब रो थर्ड सीधी तरफ से इस फर्स्ट फंदे को उतारेंगे। उतारने के बाद एक फंदा हम सीधा बना लेंगे। एक फंदा सीधा बनाने के बाद धागा अपनी तरफ करेंगे। अब यहाँ पर जाली डालनी है और तीन फंदे सीधे, एक दो तीन, तीन फंदे सीधे बनाने के बाद धागा अपनी तरफ करेंगे, एक दो तीन, तीन का एक कर देंगे। तीन का एक करने के बाद धागा दूसरी तरफ, फिर से तीन फंदे सीधे, एक दो तीन, धागा अपनी तरफ करेंगे, फिर से यहाँ पर हमने जाली डालनी है। अब देखिए इस एस स्टिच को छोड़कर यहाँ से यहाँ तक ये दस फंदों का design है। इन्हीं दस फंदों को हमने बार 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 पूरी सिलाई भी आपने रिपीट करना है। देखिए कैसे करेंगे, एक फंदा सीधा बनाएंगे, जाली डालेंगे, तीन फंदे सीधे, फिर धागा अपनी तरफ करेंगे, उल्टा बनाते हुए तीन का एक कर देंगे, फिर से तीन फंदे सीधे, जाली डालेंगे। अब फिर से इसी पैटर्न को रिपीट करेंगे तो यहाँ पर जाली तो हमारी देखिए इन दस फंदों में आएगी, ठीक है।
ये एक फंदा सीधा, ठीक है। अब धागा अपनी तरफ करेंगे, फिर से यहाँ पर जाली डालेंगे, ये तीन फंदे सीधे, एक दो तीन। यहाँ पर बीच में जो ये सीधा फंदा बना है इनके दोनों तरफ जाली आएगी। ये तीन फंदे सीधे बनाने के बाद धागा अपनी तरफ कर लेना है आपने, यहाँ पर तीन का एक कर देंगे ऐसे उल्टा बनाते हुए। फिर धागा दूसरी तरफ तीन फंदे सीधे, एक दो तीन। फिर धागा अपनी तरफ करेंगे क्योंकि यहाँ पर हमने जाली डालनी है। तो ऐसे करते हुए ये दो डिज़ाइन मैंने आपको बनाकर दिखा दी है। लास्ट में ये दो फंदे बचेंगे जिन्हें हमने सीधा ही बना लेना है इस तरह से, ठीक है। दोनों तरफ हमारी जाली आएगी क्योंकि बीच में हमने यहाँ पर तीन का एक किया है, दो फंदे कम किए हैं तो दोनों तरफ से एक एक फंदा बढ़ाते हुए ये दो फंदे हमारे बढ़ जाएंगे। अब उल्टी तरफ से जैसे मैंने आपको बताया है कि कोई design नहीं डलेगा तो design की फोर्थ रो, चौथी सिलाई पूरी हमने इसी तरह से उल्टी उल्टी बनानी है। जाली वाले फंदों को भी सिंपल हमने ऐसे ही उल्टा उल्टा बनाते जाना है। पांचवी सिलाई फिफ्थ रो सीधी तरफ से पहले फंदे को हम उतारेंगे, फिर एक फंदा सीधा बना लेंगे। अब धागा अपनी तरफ करेंगे क्योंकि यहाँ पर जाली डालनी है। ये एक दो तीन फंदे सीधे, तीन फंदे सीधे बनाने के अब धागा अपनी तरफ कर लेना है। एक दो तीन, इन तीनों फंदों को एक साथ ऐसे सिलाई में लेना है और तीन का एक कर देना है, ठीक है। तीन का एक करने के बाद धागा दूसरी तरफ करेंगे। अब तीन फंदे सीधे, एक दो, इस जाली वाले फंदे को भी सीधा बनाएंगे। ये तीन फंदे सीधे हो गए। अब फिर से धागा अपनी तरफ करेंगे और यहाँ पर जाली डालेंगे। अब इस एस्ट्रिच को छोड़कर यहाँ से यहाँ तक ये दस फंदों का design है। इन्हीं दस फंदों को हमने पूरी सिलाई में बार बार रिपीट करना है। एक फंदा सीधा बनाएंगे, जाली डालेंगे, तीन फंदे सीधे उल्टा बनाते हुए यहाँ पर तीन का एक करेंगे, फिर से तीन फंदे सीधे जाली डालेंगे। देखिए इस फंदे के दोनों तरफ जाली डलेगी। अब ये फिर से सीधा फंदा, एक फंदा सीधा हो गया, धागा अपनी तरफ जाली डालेंगे, ये तीन फंदे सीधे, एक दो तीन। अब धागा अपनी तरफ करेंगे, ये एक, ये दो, ये तीन, तीन का एक कर देंगे। धागा दूसरी तरफ तीन फंदे सीधे, एक दो तीन। अब लास्ट में धागा अपनी तरफ करेंगे, यहाँ पर जाली डालते हुए ये दो फंदे सीधे। ऐसे करते हुए design की ये पांचवी सिलाई हम पूरी बनाकर कंप्लीट कर लेंगे। अब रो सिक्स, छठी सिलाई उल्टी तरफ से, जिसे हमने पूरा उल्टा उल्टा बना लेना है। फर्स्ट फंदे को उतारेंगे, ये पूरे फंदे उल्टे उल्टे, जाली वाले फंदों को भी उल्टा ही बनाएंगे। रो सेवन सीधी तरफ से।
इस फर्स्ट फंदे को उतारेंगे। उतारने के बाद अब ये एक, ये दो फंदे सीधे बनाएंगे। दो फंदे सीधे बनाए। अब धागा अपनी तरफ करेंगे, यहाँ पर जाली डालेंगे और जाली डाल के ये एक, ये दो फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ करेंगे, ये एक, ये दो, ये तीन, यहाँ पर तीन का एक कर देंगे। तीन का एक करने के बाद धागा दूसरी तरफ, फिर से ये दो फंदे सीधे। अब धागा अपनी तरफ करेंगे, यहाँ पर जाली डालेंगे और ये एक, दो, तीन फंदे सीधे। अब friends ये एक, दो, तीन, इन तीन फंदों को छोड़िए, यहाँ से यहाँ तक ये दस फंदों का design है। इन्हीं दस फंदों को आपने पूरी सिलाई में रिपीट करना है। जाली डालनी है, दो फंदे सीधे, फिर तीन का एक करेंगे उल्टा बनाते हुए, फिर से दो फंदे सीधे, जाली डालेंगे, तीन फंदे सीधे, फिर से इसी design को रिपीट करेंगे। धागा अपनी तरफ करेंगे, यहाँ पर जाली डालेंगे, दो फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ कर लेंगे, ये एक, ये दो, ये तीन, इन तीनों फंदों को ऐसे तीन का एक कर देंगे। धागा दूसरी तरफ, दो फंदे सीधे। अब यहाँ पर धागा अपनी तरफ करेंगे या जाली डालेंगे, लास्ट में ये तीनों फंदों को मैं सीधा बना दूंगी। ऐसे करते हुए design की सातवीं रो पूरी बनाकर हम कंप्लीट कर लेंगे। अब रो एट, आठवीं सिलाई हमने बनानी है उल्टी तरफ से। फर्स्ट फंदे को उतार लेना है आपने और पूरी सिलाई ऐसे ही बना लेंगे। रो नाइन सीधी तरफ से फर्स्ट फंदे को उतार लेंगे। उतारने के बाद ये एक, ये दो, ये तीन, ये तीन फंदे हम सीधे बनाएंगे। अब धागा अपनी तरफ करेंगे, यहाँ पर जाली डालेंगे, ये एक फंदा सीधा, फिर धागा अपनी तरफ करेंगे, ये एक, ये दो, ये तीन, इन तीनों फंदों को ऐसे लेंगे, तीन का एक कर देंगे। तीन का एक करने के बाद धागा दूसरी तरफ, ये एक फंदा सीधा। अब यहाँ पर धागा अपनी तरफ करेंगे, जाली डालेंगे और ये दो फंदे सीधे, एक, दो। अब इस स्टिच को छोड़कर यहाँ से यहाँ तक जितना design है इसी design को अपने पूरी सिलाई में बार बार रिपीट करना है। ये एक, दो, तीन फंदे सीधे बनाएंगे, जाली डालेंगे, एक फंदा सीधा, फिर उल्टा बनाते हुए तीन का एक करेंगे, एक फंदा सीधा बनाएंगे, फिर से जाली डालेंगे, दो फंदे सीधे। दोबारा से इसी design को रिपीट करेंगे, तीन फंदे सीधे बनाएंगे, एक, दो, तीन, ये बीच में आपके पांच फंदे सीधे बनेंगे, ठीक है। फिर धागा अपनी तरफ करेंगे, यहाँ पर जाली डालेंगे, एक फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ करेंगे, तीन का एक कर देंगे, ऐसे तीन फंदों को एक साथ बनाते हुए तीन का एक करेंगे, धागा दूसरी तरफ एक फंदा सीधा बनाएंगे, धागा अपनी तरफ करेंगे, यहाँ पर लास्ट में जाली डालेंगे, ये दो फंदे सीधे, ये दो फंदे बचेंगे, इन्हें भी मैं सीधा बना दूंगी। तो ऐसे करते हुए डिज़ाइन की ये लास्ट रो पूरी बनकर हमारी कंप्लीट हो जाएगी। अब उल्टी तरफ से क्या करना है, पूरी रो उल्टी बनानी है। ग्यारहवीं सिलाई इलेवन रो सीधी तरफ से फर्स्ट फंदे को उतार देना है। उतारने के बाद ये एक, दो, तीन, चार, चार फंदे सीधे बनाएंगे। अब धागा अपनी तरफ करेंगे, यहाँ पर जाली डालनी है, लेकिन ऐसे उल्टा बनाते हुए, क्योंकि यहाँ पर कोई भी सीधा फंदा नहीं बचा है, यहाँ पर तीन का एक करेंगे, ठीक है, उल्टा बुनते हुए। तो इस तरह से हमने सिलाई पर बल देना है। दोबारा से देखिए, धागा अपनी तरफ करेंगे, इस तरह से ऐसे लपेट लेंगे और ये एक, ये दो, ये तीन, तीन का एक कर देंगे। तीन का एक करने के बाद अब धागा अपनी तरफ रखिएगा, ये एक, ये दो, ये तीन, ये चार, ये पाँच, ये छः, ये सात, ये बीच में आपके सात फंदे सीधे। फिर धागा अपनी तरफ करेंगे, ऐसे ही सिलाई पर घुमाएंगे उल्टे की तरफ से, ये एक, ये दो, ये तीन फंदों में ऐसे सिलाई डालेंगे, तीन का एक कर देंगे। फिर यहाँ पर जाली डालेंगे, ये आपके बीच में सात फंदे फिर से सीधे आएंगे, ठीक है। मेरे यहाँ पर अब लास्ट में ये पांच फंदे बचे हैं, तो जाली डालते हुए ये पांचों फंदों को मैं सीधा बना दूंगी। ऐसे करते हुए आपने डिज़ाइन की ग्यारहवीं सिलाई पूरी बनाकर कंप्लीट कर लेनी है। अब रो बारह उल्टी तरफ से पूरी उल्टी बनेगी। तो friends ये बारह रो का हमारा design है, बारह सिलाइयों में ये design इस तरह से और इतना beautiful बनकर आएगा। मैंने इसमें नीचे बॉर्डर बनाया है, देखिए इस तरह से। ये बॉर्डर का लिंक भी आपको मेरे Channel पर मिल जाएगा, क्योंकि इसकी भी वीडियो मेरे Channel पर है, ठीक है। तो आप इसे बिना बॉर्डर के बनाओगे तो भी ऐसे जिग जैग शेप अपने आप ले लेगा, बिना बॉर्डर के भी ये beautiful लगेगा। ये आपकी मर्जी है, आप बॉर्डर के साथ बनाइए या बिना बॉर्डर के, ठीक है। तो अगर आज की वीडियो आपको पसंद आई हो, मेरा बताने का तरीका अच्छा लगा हो, तो प्लीज़ Channel को ज़रूर सब्सक्राइब करना है आपने। वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। मैं फिर मिलूंगी आपको नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, have a nice day.